बेटे लास्ट क्लास में हमने आपको ये कहा था कि receipt and payment account cash book की तरह बनेगा। Receipt and payment account cash book की तरह प्रिपेयर होगा। जी सर। और हमने आपको ये भी कहा था कि income and expenditure account profit and loss account की तरह प्रिपेयर होगा। जी सर, आपने ये हमें बताया था। मैंने आपको ये भी बताया था कि receipt and payment account cash basis के अकॉर्डिंग बनेगा और income and expenditure account accrual basis of accounting के बेसिस पे बनेगा। एक्रुअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के थ्रू बनेगा और ये कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। जी सर, आपने हमें दो बातें बताई थी। बेटे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को बनाते वक्त, इसको प्रिपेयर करते वक्त, इसको प्रिपेयर करते समय हमें कुछ अकाउंटिंग ट्रीटमेंट को सीखना है और वो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम लोगों को लर्न होने चाहिए और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं उनको आज ही आपकी क्लास में लर्न करा दूँ। अगर वो वेरिएबल्स, वो आइटम्स आपको क्वेश्चन में मिलते हैं तो आप लोगों को उसके ट्रीटमेंट को पता होना चाहिए। आपको पता हो कि उसका हम लोग ट्रीटमेंट क्या करने वाले हैं, उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होने वाला है। तो बेटे मैं उसके लिए हेडिंग डाल देता हूँ, accounting treatment of important items of income and expenditure account, of income and expenditure account. Important items जिसको हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं, accounting treatment of important items of income and expenditure account. ठीक है सर, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको अभी याद हो जाए। ठीक है, point number one, entrance fees.
या इसको बोलते हैं एडमिशन फी, एंट्रेंस फीस या फिर इसको बोलते हैं एडमिशन फी। बेटे आप ना बात को समझो, अगर आप लोग कभी भी किसी भी कॉम्प्लेक्स को, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को या किसी भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हो, आप उसके मेंबर बनते हो, तो बेटे उसको ज्वाइन करते वक्त, उसका मेंबर बनते वक्त आपको वहाँ पर एक फीस पे करनी होती है, एक अमाउंट पे करना होता है। जैसे मान लो कि मैं सलमान खान साहब की जो एनजीओ है बीइंग ह्यूमन, उसका मेंबर बनना चाहता हूँ, तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने कहा कि ठीक है आप हमारी एनजीओ के मेंबर बनना चाहते हैं, आप हमारे को ten thousand rupees, five thousand rupees entry करने की एक फ़ीस दे दो। मैंने साहब उनको पाँच हज़ार रुपये दिए, उन्होंने मेरे को अपनी एनजीओ का बीइंग ह्यूमन का मेंबर बना लिया। ऐसे मान लो कि मैं यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अंदर मेंबर बनना चाहता हूँ, मैं उसका मेंबर बनना चाहता हूँ, तो उन्होंने मेरे से उसको ज्वाइन करने के लिए, मेंबर को बनाने के लिए, मुझे वहाँ मेंबर बनाने के लिए मुझसे एक अमाउंट ले लिया, मुझसे एक एंट्रेंस फीस ले ली, मेरी एक एडमिशन फीस ले ली। तो सर जब जब हम लोग किसी भी एनपीओ के मेंबर बनेंगे, और मेंबर तो हाल फिलहाल बनते ही रहते हैं, रोज एक दो तीन चार रोज मेंबर बनते रहते हैं एनपीओ के अंदर, तो सर किसी भी एनपीओ के अंदर जब मेंबर बना जाता है तो वहाँ पर एक एडमिशन फी, एक एंट्रेंस फी लगती है जो वो लोग रिसीव करते रहते हैं। हाँ बेटा, तो आपको क्वेश्चन में हमेशा याद रखना है कि एंट्रेंस फीस और एडमिशन फी जब भी कभी ये वर्ड दिया जाएगा तो आपने इसको हमेशा हमेशा और हमेशा रिवेन्यू रिसिप्ट ही मानना है, और आपको ये मानना है कि ये हमारे लिए एनपीओ के लिए इनकम होती है और हम इसको अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड शो करेंगे। ठीक है सर, मतलब बेटे आप ये मान लो कि अगर एंट्रेंस फीस आपके क्वेश्चन में दिया है और क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ नहीं कह रहा हूँ, अगर क्वेश्चन साइलेंट है और एंट्रेंस फीस आपको दी गई है तो आपने उसको अपने लिए, आपने उसको अपने लिए इनकम मानना है। आप उसको अपने लिए इनकम मान लेंगे और अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड शो कर देंगे। ठीक है सर, मैं इसके बारे में लिख देता हूँ। It is, it is a revenue receipt and therefore is accounted as an income and credited to income and expenditure account. ठीक है सर, हम इसको अपने लिए इनकम मानेंगे और हम इसको क्रेडिट करेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। हाँ बेटा, next point, point number two, life membership fees. बेटे कभी-कभी क्या होता है, कुछ एनपीओज ऐसे होते हैं जो आपको ये कहते हैं कि आप हमारे यहाँ पर आजीवन काल के लिए मेंबरशिप ले लें, आप लाइफ मेंबरशिप ले लें, आप हमें एक बार अमाउंट पे करें और वो अमाउंट हम आपकी लाइफ टाइम के लिए ले लेंगे। आप कभी भी हमारे कॉम्प्लेक्स में घूमने आए, आप कभी भी हमारे एनपीओ के अंदर आए, एनजीओ में आए, कभी भी आप कभी एंट्री लें उस चीज़ को लेकर। हमने अगर आपको लाइफ मेंबरशिप फीस दे दी आपने हमें एक बार, तो हम आपके लिए पूरी लाइफ एक आपका कार्ड बना देंगे और उस पर लिख देंगे लाइफ मेंबरशिप फीस। आप बेटा समझ के देखो, थोड़ी बार सोच के देखो, मान लो आप लोग मुझसे पढ़ने के लिए आते हैं, एक स्टूडेंट आया, मैंने उससे अप्रैल मंथ के लिए तीन हजार रुपये पढ़ाने के लिए लिए। मैंने कहा बेटा ये अप्रैल मंथ की फीस है, आप मेरे को तीन हजार रुपये पे कर दो। उसने मेरे को तीन हजार रुपये दिए, मैंने उसको अप्रैल में पढ़ाया। मैंने कहा आपका ये मंथ कंप्लीट, मैंने आपको पढ़ा दिया, आपने जो मुझे पैसे दिए थे मैंने उसके लिए अपनी लाइबिलिटी को पूरा कर दिया। कहता है ठीक है सर। मान लो अगर मैं उसको कहता हूँ कि बेटे आगे आने वाले दो साल तक इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप मेरे को एक लाख रुपए दे दो। उसने मेरे को दो साल के लिए एक लाख रुपया दे दिया। अब आप सोच के देखो, अभी वो इलेवेंथ में आया है, अभी इलेवेंथ और ट्वेल्थ मुझे उसको दो साल पढ़ाना है। जब तक मैं उसके वो दो साल उसको सही से नहीं पढ़ा दूंगा, मैं अपनी सर्विसेज को नहीं रेंडर कर दूंगा, वो अमाउंट, वो एक लाख रुपया मेरे लिए मेरे सर पर बोझ बन गया कि मेरे को अभी उसको दो साल पढ़ाना है, मेरे को अपनी सर्विसेज उसको देनी है। तो बेटे उसको मैंने कहा कि वो मेरे लिए लाइबिलिटी है, दो साल तक मेरी लाइबिलिटी बन गई। दो साल बाद जब वो ट्वेल्थ क्लियर कर जाएगा, मैं उसको सारी क्लासेस दे दूंगा, अच्छे से पढ़ा दूंगा, उसके डाउट्स क्लियर कर दूंगा, उसका ट्वेल्थ का पेपर हो जाएगा, मेरी लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी। लेकिन सर यहाँ पे तो वर्ड ही आ गया लाइफ मेंबरशिप फीस, कि जब तक वो पर्सन जिंदा रहेगा उसकी पूरी लाइफ के लिए आपने उससे मेंबरशिप ले ली।
बेटे ये ना आजकल सारे clubs, 5 star hotel, 7 star hotels, बड़े-बड़े स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस आजकल लाइफ मेंबरशिप फीस का भी एक ऑप्शन रखते हैं कि आप हमसे एक बार हमें अमाउंट दे दें और हम आपको पूरी लाइफ के लिए मेंबरशिप दे देंगे। तो सर जब तक वो ह-, लाइफ में जिंदा रहेंगे उनकी मेंबरशिप हमारे साथ कंटिन्यू करती रहेंगी। हाँ बेटा, वो लाइफ मेंबरशिप बन के, मेंबर बन के लाइफ टाइम के लिए। तो सर इसको हम लोग क्या ट्रीट करेंगे? बेटा हम इसको अपनी इनकम तो मान नहीं सकते, तो पूरी लाइफ की है। आज हमने पैसा लिया उसकी पूरी जिंदगी के लिए, वो कभी भी हमारे सामने आएगा। तो सर फिर हम इसको क्या मान लेंगे? बेटा मैंने आपको एग्जाम्पल अभी तो दिया, हम इसको अपने लिए लाइबिलिटी मान लेंगे। ठीक है सर, तो हम इसको कंसीडर करेंगे, it is, it is a capital receipt and shown as liability in the balance sheet.
Sir,
हाँ बेटा,
सर ये रिसिप्ट है और ये पेमेंट्स एंड रिसिप्ट्स अकाउंट में नहीं आ रही।
आ रही है, आ रही है बेटा, रिसिप्ट आ रही है, रिसिप्ट है हमारे लिए।
सर आ, आपने कहा
ये बेटे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना रहा हूँ मैं, मैं तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर बना रहा हूँ।
Sir income and expenditure account में आप कह रहे हो लाइफ टाइम मेंबरशिप फी आएगी।
फीस नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। It is a, हाँ, it is a capital receipts and shown as liability in the balance sheet.
अच्छा नहीं आएगी। ठीक है।
क्योंकि कोई भी कैपिटल नेचर की item income and expenditure account में आती नहीं ना, ना कैपिटल एक्सपेंडिचर आते ना कैपिटल रिसिप्ट्स आती। कैपिटल एक्सपेंडिचर एसेट्स में आते हैं, कैपिटल रिसिप्ट्स लाइबिलिटीज में आती हैं। It is not accounted as income, हम इसको इनकम मानते ही नहीं, because, because life member pays membership fees once and avail services all through his life. हम इसको इनकम मान ही नहीं सकते क्योंकि जो लाइफ मेंबर वाला पर्सन होता है वो हमें एक साथ पैसा दे देता है और पूरी लाइफ के लिए हमारी सर्विसेज को अवेल करता रहता है। ठीक है सर।
Point number three, donations. बेटे ये मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों से डिस्कस किया था कि किसी भी एनपीओ के लिए जो फंड्स रिक्वायरमेंट होती हैं वह डोनेशन से हमारे पास बहुत पैसा आता है और डोनेशंस हमें जनरली लोग करते रहते हैं, ठीक है, अलग-अलग संस्थाएँ, इंडिविजुअल लोग हमारे को डोनेट करते रहते हैं। बस आपने डोनेशन को दो पार्ट में डिवाइड रखना है और आपने हमेशा याद रखना है कि डोनेशन दो तरीके से आपके सामने आ सकती हैं। एक हो सकती हैं जनरल डोनेशंस, लोग आपको पैसा दे के चले गए लेकिन कुछ कंडीशन साथ में नहीं लगाई, जनरल डोनेशन। यहाँ पे डोनर ने कोई स्पेसिफाई नहीं किया कि क्या कंडीशन है, आपने इस पैसे को कहाँ पर यूज करना है। यानी सर आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, it is the donation in which the donor does not specify, does not specify any condition, any condition for its use. Donor ने कोई कंडीशन यहाँ नहीं लगाई, बस वो सिंपल पैसे दे के चला गया कि सर ये लीजिए अमाउंट, आपका जो काम बनता है आप इससे कर लीजिए। यानी सर जब हमें जनरल डोनेशन दी गई तो डोनर हमारे ऊपर कोई कंडीशन नहीं लगा कर गया, नहीं बेटा वो कोई कंडीशन नहीं लगा के गए। तो आपने हमेशा याद रखना है कि अगर जनरल डोनेशन है तो आपने इसको ट्रीट करना है as an income, should be treated as an income. आप इसको ट्रीट करेंगे अपने लिए एज एन इनकम, ठीक है सर। बेटे इसके अगेंस्ट जो दूसरी डोनेशन होती है उसको कहा जाता है स्पेसिफिक डोनेशन। हाँ सर, ये आपने हमें लास्ट क्लास भी बताया था कि ऐसी डोनेशन जहाँ पे कंडीशन लगा दी जाती है, जहाँ पर कंडीशन की बात आ जाती है। हाँ बेटे, जहाँ पे कंडीशंस की बात आ जाएगी, in case, in case the donor specifies the purpose for which the donation can be used. For example, donation received for library. आपको लाइब्रेरी बनाने के लिए डोनेशन मिली, सर कंडीशन लगा दी गई। तो बेटे जब भी कभी कोई कंडीशन आपके साथ लगा दी जाएगी, जब भी कभी कोई कंडीशन आपके साथ लगा दी जाएगी तो वो स्पेसिफिक डोनेशन होती है। और अब हम इस पैसे को सिर्फ और सिर्फ लाइब्रेरी के यूज के लिए ही खर्च कर सकते हैं। ठीक है सर, तो अगर आप इसको लाइब्रेरी के यूज के लिए ही खर्च कर सकते हो और कहीं खर्च कर ही नहीं सकते हो तो स्पेसिफिक डोनेशन है। और बेटा इसको हम क्या ट्रीट करेंगे, should be treated as an liability, should be treated as liability. हम इसको लाइबिलिटी मानेंगे। तो सर जनरल डोनेशन हमेशा हमेशा इनकम होंगी और स्पेसिफिक डोनेशन हमेशा हमेशा क्या होंगी, लाइबिलिटी होगी। ठीक है सर। बेटे एक चीज और आपने यहाँ पर याद रखनी है, अगर क्वेश्चन में सिर्फ लिखा है डोनेशन और क्वेश्चन साइलेंट है, क्वेश्चन में लिखा है डोनेशन और क्वेश्चन साइलेंट है, तो आप इसको हमेशा ट्रीट करेंगे जनरल डोनेशन। आप इसको हमेशा ट्रीट करेंगे एज अ जनरल डोनेशन। ठीक है सर, कोई डाउट है बेटा किसी को? मैं यहाँ रुक गया हूँ। बच्चों किसी बच्चे को कोई डाउट है?
सर थोड़ा ऊपर कर दो नोट करना है।
बेटे ये सारी चीजें जो अभी आप नोट कर रहे हो ना, मैं इसको आपके ग्रुप में भेज दूंगा, आप आराम से नोट कर लेना। ठीक है, ये सारी स्लाइड्स मैं भेज दूंगा अभी आपके ग्रुप में, आप आराम से नोट कर लेना। हम आगे चलते हैं। Point number four.
L E G A C Y, legacy. बेटा देखो, डोनेशन और लेगेसी में कोई फर्क नहीं है। लेगेसी का मतलब भी डोनेशन ही है, लेकिन सिर्फ एक छोटा सा फर्क है, एक बेसिक फर्क है। डोनेशन हम लोग अपने जिंदगी में देते हैं जब हम लोग जिंदा हैं। मेरी लाइफ में मैं किसी को डोनेशन, अभी मैं जिंदा हूँ, मैं कहीं गया पैसा डोनेट कर दिया। लेकिन हमारे मरने के बाद, हमारे मरने के बाद अगर हमारी विल से कोई पैसा डोनेट होता है, कोई रामलाल है, रामलाल साहब मर गए, डिजीज पर्सन हो गए, अब रामलाल की विल ये कहती है कि उनकी प्रॉपर्टी में से इतना पैसा किसी को दे दिया जाए, उनके बैंक अकाउंट में जो पैसा निकलेगा उसका 40% उस मंदिर को डोनेट कर दिया जाए, उसका 30% उस गुरुद्वारे में दे दिया जाए। तो अगर किसी के मरने के बाद उसकी विल पैसा डोनेट कर रही है, उसकी विल किसी को पैसा देती है, तो बेटा उसको लेगेसी कहा जाता है। ठीक है सर, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, it is, it is the amount received as donation by a NPO under will of a deceased person. किसी आदमी के मरने के बाद उसकी विल अगर एनपीओ को पैसा देती है, पैसा डोनेट करती है, तो बेटे उसको कहा जाता है लेगेसी। हम लेगेसी को भी दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। हम लेगेसी को भी दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। एक होती है जनरल लेगेसी और एक होती है बेटा स्पेसिफिक लेगेसी। ठीक है सर। बेटे जनरल लेगेसी को आपने इनकम ट्रीट करना है, जैसे जनरल डोनेशन होती थी, आप इसको इनकम ट्रीट करें, ट्रीट एज इनकम, और स्पेसिफिक लेगेसी को आप ट्रीट करें अपनी लाइबिलिटी। तो सर बस डोनेशन की जगह वर्ड लेगेसी आ गया। डोनेशन जब हम जिंदा हैं तब कर देते हैं, और लेगेसी हमारे मरने के बाद हमारी विल अगर किसी को हम डोनेट करता है पैसा तो उसको लेगेसी कहा जाता है। तो बेटा लेगेसी भी दो तरीके की है, एक जनरल लेगेसी और एक स्पेसिफिक लेगेसी। तो अगर जनरल लेगेसी है तो आप उसको इनकम ट्रीट करेंगे, और अगर स्पेसिफिक लेगेसी है तो आप उसको लाइबिलिटी ट्रीट करेंगे। ठीक है सर। बेटे नेक्स्ट पॉइंट।
ग्रांट।
सर
हाँ बेटा।
सर ये डोनेशन जब एनपीओ से आएगी जब ही लेगेसी हो गया कहीं से भी डोनेशन आ सकती है।
बेटा एनपीओ को डोनेशन मिल रही है।
सॉरी मतलब।
हाँ एनपीओ को डोनेशन मिल रही है तो कोई भी डोनेट कर सकता है किसी भी एनपीओ में जाकर। हेलो।
सर सर
हाँ बेटा बोलो।
सर लेगेसी हमारे लिए लाइबिलिटीज कैसे हो गए?
बेटे रामलाल की डेथ हो गई। रामलाल की डेथ के बाद उसकी विल कहती है कि उसकी जो प्रॉपर्टी है, उसका जो घर है, उस घर के अंदर लाइब्रेरी बनाई जाए, उस घर के अंदर लाइब्रेरी बनाई जाए, जो उसके घर के पास मंदिर है उसने उसको डोनेट कर दिया। अब मान लो मंदिर वाली जो संस्था है उसको उसकी विल के बारे में पता लगा, क्या मंदिर वाली जो संस्था है, जो मैनेजमेंट कमेटी है, उसके घर के अंदर प्ले ग्राउंड बना सकता है?
नो।
नहीं, वो क्या बनाएगा उसके घर के अंदर?
लाइब्रेरी।
ठीक है, तो वो स्पेसिफिक हो गई ना। जब तक वहाँ लाइब्रेरी नहीं बनेगी तो उसके लिए क्या बनी रहेगी वो लाइबिलिटी, है ना?
ओके।
हाँ बेटे, यहाँ पे मैंने वर्ड लिखा ग्रांट, या मैंने यहाँ पे वर्ड लिखा गवर्नमेंट ग्रांट। बेटे जितनी भी एनपीओज होती है ना, उनको गवर्नमेंट ना अपनी तरफ से कुछ पैसा देती है, हेल्प देती है, उसको ग्रांट कहा जाता है। गवर्नमेंट ग्रांट होते हैं, ठीक है, कोई एसेट्स खरीदने के लिए, कोई इक्विपमेंट्स खरीदने के लिए, ठीक है। ठीक है सर, तो आपने ना एक चीज और याद रख लेनी है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जो ये गवर्नमेंट ग्रांट या ग्रांट की बात होती है ना, इंडिया में एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 12, जो गवर्नमेंट ग्रांट पे बात करता है। तो कई बार ना एमसीक्यू के अंदर मैंने एक दो सैंपल पेपर में लास्ट ईयर देखा, जो इस साल पेपर हुआ उससे पहले जो सैंपल पेपर्स आते हैं, उन्होंने हमसे पूछा कि ग्रांट या गवर्नमेंट ग्रांट कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करता है। तो साहब हमने लिख दिया उसको ए एस ट्वेल्व। हम बच्चों को टाइम टू टाइम याद दिलाते रहेंगे, हम बहुत सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको याद करा देंगे, आप उसको याद रखेंगे कि गवर्नमेंट ग्रांट या ग्रांट जो है उसको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 12 फॉलो करता है, यानी गवर्नमेंट ग्रांट का ट्रीटमेंट ए एस ट्वेल्व करवाता है इंडिया के अंदर। किसी भी संस्था को अगर गवर्नमेंट ग्रांट मिलती है, किसी भी संस्था को अगर गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प मिलती है, तो उसका ट्रीटमेंट हमें ए एस ट्वेल्व के अकॉर्डिंग करना होता है। दिल्ली के अंदर एक बहुत बड़ी एनजीओ है जिसका नाम है प्रथम। प्रथम एक एजुकेशनल सोसाइटी में रजिस्टर्ड है और एजुकेशन के लिए काम करते हैं, वो एनजीओ है। दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर मनीष सिसोदिया साहब ने, जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने उस उस एनपीओ को, एनजीओ को दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर पीटीएम कराने के लिए टेंडर दिया। और 50 सालों के अंदर, 50 सालों के अंदर पहली बार ऐसा हुआ कि दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स में, दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर पहली बार पीटीएम रखी गई, पहली बार पीटीएम रखी गई, और वो जो पीटीएम रखी गई, वो जो पीटीएम हुई, उसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी प्रथम एजुकेशन सेंटर को दी गई, जो प्रथम एनजीओ थी, जो प्रथम एजुकेशन सोसाइटी है, उसको दी गई। और सर उसको वो प्रथम एनजीओ को जब वो टेंडर दिया गया तो उसको पैसा दिया गया, उसको वहाँ पर पीटीएम करवाने के लिए गवर्नमेंट ने पैसा दिया। और अब धीरे-धीरे हो क्या रहा है, समर वेकेशंस के अंदर वहाँ पर कैंप लगवाए गए, वो भी उसी, अ, एनजीओ की तरफ से लगवाए गए। अब दिल्ली गवर्नमेंट उस एनजीओ को पैसा देती है, गवर्नमेंट ग्रांट करती है उसको नए-नए इक्विपमेंट्स के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए, उसके नए एसेट्स को खरीदने के लिए, नए ऑफिसेस को बनाने के लिए। तो बेटे वहाँ पे जो प्रथम एजुकेशन सोसाइटी है, जो प्रथम एनजीओ है, वो जो गवर्नमेंट ग्रांट उसको दिल्ली गवर्नमेंट से मिल रहा है ना, वो उसका ट्रीटमेंट ए एस ट्वेल्व के अकॉर्डिंग करेगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ट्वेल्व के अकॉर्डिंग करेगा। ठीक है सर, तो हमें भी ये ट्रीटमेंट सीखना है? नहीं बेटा, आपको सिर्फ इतनी सी बात याद रखनी है कि गवर्नमेंट ग्रांट किसके अकॉर्डिंग ट्रीट की जाती है, ए एस ट्वेल्व के अकॉर्डिंग ट्रीट की जाती है। ठीक है सर, और आपको एक चीज और याद रखनी है, गवर्नमेंट ग्रांट कभी-कभी मिलती है, रेगुलर नेचर में नहीं मिलती है कि मेरे को हर महीने गवर्नमेंट ग्रांट मिल रही है। गवर्नमेंट कभी-कभी आपको पैसा देती है, ठीक है। तो ये कैपिटल रिसिप्ट होती है और कैपिटल रिसिप्ट हमारे लिए लाइबिलिटी में बैलेंस शीट आती है। ठीक है सर, तो grant received, grant received is a capital receipt, is a capital receipt and is shown in the balance sheet since it is received for a particular purpose. For example, to buy assets or equipments. ठीक है सर। बेटा next point, point number 7, sale of old assets.
बेटे आपने ध्यान रखना है, जब भी कभी कोई एसेट बेची जाएगी, जब भी कभी कोई एसेट बेची जाएगी, तो जब एसेट्स बेची जाती हैं तो दो ही चीज़ें पॉसिबल होती हैं। या तो हमें एसेट्स को बेचते वक्त प्रॉफिट होता है या फिर हमें एसेट्स को बेचते वक्त लॉस होता है। या तो हमें एसेट्स को बेचते वक्त प्रॉफिट होता है या फिर हमें एसेट्स को बेचते वक्त लॉस होता है। अगर हमारे को एसेट्स को बेचते वक्त प्रॉफिट हो गया तो हम इसको इनकम ट्रीट कर लेंगे, ये हमारे लिए इनकम हो गई। और अगर हमें एसेट्स को बेचते वक्त लॉस हो गया तो हम इसको अपनी एक्सपेंडिचर साइड शो कर देंगे। एसेट्स बेचना हमारी कोई एक्टिविटी नहीं है, एसेट्स बेचना हमारी कोई एक्टिविटी नहीं है बिजनेस की, एनजीओ की। हमारा एनपीओ एसेट्स को बेचना उसका काम नहीं है। एसेट्स पुरानी हो गई, उसने बेच दी। दो कंडीशंस हमारे सामने आ सकती हैं, ये दो सिचुएशन है, ये दो सिचुएशन है जो हमारे सामने आ सकती हैं। हमने उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग ट्रीट करना है। सिचुएशन फर्स्ट है कि आप जब उसको बेच रहे हैं तो आपको प्रॉफिट हो रहा है। सिचुएशन टू है कि जब आप उसको सेल कर रहे हैं आपको लॉस हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने उसको सेल किया, आपकी सेल वैल्यू टेन थाउजेंड है, आपकी बुक वैल्यू जिस पे वो आपके बुक्स में शो हो रही है वो एट थाउजेंड है, तो यहाँ पर आपको दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया, आप उसको इनकम मान लेंगे। Situation two, sale value ten thousand है, उसकी बुक वैल्यू फिफ्टीन थाउजेंड है, तो पंद्रह हज़ार की चीज़ आप दस हज़ार में बेच रहे हैं, आपको फाइव थाउजेंड का लॉस हो गया, तो आप इसको कहाँ शो कर देंगे? आप इसको एक्सपेंडिचर साइड शो कर देंगे। तो सर अगर प्रॉफिट होगा तो हम उसको इनकम मान लें और अगर लॉस होगा तो उसको एक्सपेंडिचर साइड में शो कर दें। हाँ बेटा। सर अगर क्वेश्चन के अंदर मान लो, अगर क्वेश्चन के अंदर बुक वैल्यू ना गिवन हो तो बेटे आप उसके अंदर फिर कुछ नहीं मानेंगे, आप ये मानेंगे कि ना आपको प्रॉफिट हुआ ना आपको लॉस हुआ, नो प्रॉफिट नो लॉस, आप उसको इग्नोर कर देंगे। लिखा हुआ है sale of old furniture ten thousand और हमें पूरे क्वेश्चन के अंदर बुक वैल्यू गिवन ही नहीं है, दे ही नहीं रखी, बस लिखा हुआ है sale of old furniture ten thousand, हम उसको इग्नोर करेंगे, हम ये मान लेंगे दस हजार की चीज थी दस हजार में बिक गई। ठीक है sir. Next point, point number eight, sale of old newspaper.
Sale of old newspaper. बेटे आपको हमेशा मानना है कि जब भी कभी आप ओल्ड न्यूज़पेपर को बेचेंगे ना, चाहे वो मैगजीन हो, पीरियोडिकल्स हो, कुछ भी हो, सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़।